Hello everyone, good evening and welcome back to my evening cooking blog. और यहाँ पे ना इवनिंग का टाइम हो रहा है और फटाफट से मैं आ चुकी हूँ किचन में क्योंकि बच्चों को भूख लग चुकी थी और चाय का टाइम भी हो रहा था, तो मैंने सोचा क्यों ना आज पकौड़े बना लेती हूँ क्योंकि ना मेरे पास एक बहुत ही बड़ी सी गोभी आई थी, तो फिर मैंने सोचा कि चलो उसी का इस्तेमाल करते हैं। तो चलिए फटाफट से मैंने यहाँ पे निकाला है बेसन, उसमें डाला है नमक, डालेंगे लाल मिर्च, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा यहाँ पे गरम मसाला डालेंगे, काली मिर्च डालेंगे और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ अजवाइन। अजवाइन आप ज़रूर से डालें, डाइजेस्ट होने में हेल्प होता है। और साथ में मैंने डाला है जिंजर गार्लिक पेस्ट। फटाफट से पानी डालकर और इसका ना हमें एक कोटिंग कंसिस्टेंसी का बैटर बनाकर तैयार कर लेना है। तो आप एक बार इस तरीके से ना मेरे तरीके से ये पकौड़े बनाकर देखिएगा। आपने कई तरीके से बनाया होगा मैं जानती हूँ, बट आप एक बार इस तरीके से बनाकर देखना, बहुत ही टेस्टी लगने वाला है। तो चलिए मैंने कढ़ाई तो गैस पर रख दिया है, पर फटाफट से यहाँ पे मैंने देखा कि ऑयल मेरा ख़त्म हो चुका है। तो चलिए राशन वाले डब्बे से मैं ऑयल भी यहाँ पे निकाल लेती हूँ और ये सारा जो काम है और तामझाम है ये होती ही रहता है। तो चलिए फटाफट से मैंने ऑयल ट्रांसफ़र किया है, कढ़ाई में मैंने डाला है रिफाइंड ऑयल। अब जो भी कुकिंग ऑयल खाते हैं वो यहाँ पे ऐड कर लेना। चलिए फटाफट से यहाँ पे डालते हैं सारी गोभियाँ। मैंने गोभियों को ना उबाला नहीं है, बिल्कुल कच्चा ही लिया है, सिर्फ वॉश करके जितने बड़े-बड़े उसके फूल थे ना बस मैंने उनको अलग कर लिया है। तो चलिए फटाफट से जो बेसन में कोट करके और यहाँ पे हमें गोभी ऐड कर देना है। और मैं इस तरह से चम्मच की हेल्प से कर रही हूँ, अगर आप चम्मच से कंफर्टेबल ना हो तो आप हाथों से कर लेना। और यहाँ पे ना हमें ये जो गोभियाँ फ्राई करनी है ना, इसको मीडियम फ्लेम पे करना है क्योंकि इसी स्टेज पर जो हमारा गोभी है वो पकेगा, क्योंकि हमने इसे उबाला नहीं है। आप प्रोसेस अलग से भी कर सकते हो, उबाल करके भी कर सकते हो। मतलब मैंने बोला ना कि कई तरह से आप बना सकते हो गोभी के पकौड़े, बट आप इस तरह से एक बार बना के देखना, ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं और बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार भी होते हैं। तो चलिए जो दूसरा बैच है उसको भी मैं यहाँ पे फटाफट से फ्राई कर ले रही हूँ। और फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आती है, रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर देना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, फैमिली फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर करना, क्योंकि आप कई तरह से बना करके देखे होंगे गोभी के पकौड़े, बट आप एक बार इस तरीके से ज़रूर बना कर देखना। तो सारी गोभियाँ मैंने फ्राई कर लिया है। और अब क्या करना, आप एक साफ़ कपड़ा ले लेना है या फिर आप टिश्यू पेपर ले लेना और उसकी हेल्प से ना हमें एक एक गोभी को थोड़ा सा हाथों में दबाते हुए, आलू चॉप होता है ना, बस गोल सा उसे शेप दे देना है। तो देखिए मैं इस तरह से फटाफट से दबाते हुए इस तरह गोल सा शेप दे दे रही हूँ। और क्या करना है, इतनी देर में कढ़ाई मेरी हीट हो चुकी थी और ये जो दोबारा प्रोसेस हम करेंगे ना, ये काफ़ी हीट हमारा ऑयल होना चाहिए। फटाफट से इसे डालना है और निकाल लेना है। इससे क्या होगा कि जो गोभी है वो हमारा तेल भी एब्जॉर्ब नहीं करेगा और अच्छे से ये सुनहरा हो जाएगा। तो चलिए इस तरह से फटाफट से मैं यहाँ पे फ्राई कर ले रही हूँ और इस तरह से जो हमारा गोभी चॉप है वो बनकर तैयार हो गया है। फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है और बहुत ही कुरकुरी बनकर तैयार हुई थी। तो आप ना चाय के साथ इवनिंग के टाइम पे क्या लेते हो या फिर क्या लेना पसंद करते हो, ये कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना। मुझे तो ऐसा होता है कि कुछ चटपटा सा बस पकौड़े ही मुझे अच्छे लगते हैं, या फिर कभी-कभी मैं ऐसे ही चाय लेती हूँ और कभी-कभी कुछ ब्रेड से बना लेती हूँ। तो मैं इसी तरह से करती हूँ ताकि बच्चों का भी जो इवनिंग का स्नैक्स है वो कंप्लीट हो जाता है और चाय के साथ मैं भी इसे इंजॉय कर लेती हूँ। तो चलिए फटाफट से मैंने सारे जो पकौड़े हैं वो यहाँ पे छान करके तैयार कर लिए हैं। और ये दूसरा प्रोसेस ना आप हाई फ्लेम पे ही करना, बस फटाफट से जो पकौड़े हैं वो बनकर तैयार हो जाएंगे। तो चलिए इसे फटाफट से सर्व कर लेते हैं। और ये देखिए इतने सारे पकौड़े बनकर तैयार हो गए हैं ना, और बहुत ही टेस्टी लगे थे फ्रेंड्स। आप एक बार ज़रूर ट्राई करना, कमेंट सेक्शन में कमेंट करना कि आप चाय के साथ क्या लेना पसंद करते हो। तो चलिए फिर से मिलती हूँ इसी तरह के कुकिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए tata, bye bye and take care. Thanks for watching.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We.